जैस्री राम भक्त जनों प्यारे भक्तों जो भाई अपने सगे भाई के साथ यह तीन काम कपट से करता है उसका सर्व नास हो जाता है भक्तों बड़े ध्यान से सुननों और समझना और विचार करना भक्तों सबसे पहला काम जो भाई भाई के साथ कपट करता है अपने भाई से दुस्मनी रखता है दूसरे जो उसके अपने नहीं हैं उनसे मित्रता रखता है और अपने भाई को उनसे ही पिटवाता है उनके साथ अत्याचार करवाता है तो वह भाई भाई नहीं है समझे लो वह दुस्मन है और उसका सरवनास निश्यत है नम्मर दो जो भाई भाई की जो प्रोपर्टी है जो जाजाद है उसको हड़प लेता है और उसको हर समय घ्रिना के भाव से देखता है और उसकी निश्यत यह रहती है कि मेरा भाई नहीं यह दुस्मन है यह भोका मरे तो अच्छा है यह भीग मांगे तो अच्छा है तो भक्तो वे भाई भाई नहीं वे दुस्मने उसका सरवनास निश्चित हैं और तीसरी और अंतिम बात क्या है जो भाई अपने भाई की इस्त्री पर गलत नियत रखता है गलत नजर रखता है ब्यवचार की कोशिश करता है उल्टा सीधा बोलता है और उसको यह समझता ही नहीं कि इस्त्री तो आकर इस्त्री ही होती है इस्त्री तो एक तरह से माता रूप होती है बेहन रूप होती है बेटी रूप होती है तो इस तरह का भाई जो भाई की पत्नी के साथ इस तरह से दुर बेबार करता है इस तरह से नजर रखता है तो समझ लो भाई नहीं वो दुस्मन है उसका स्रवनास निश्चित है तो प्यारे वक्तों आपने ये धान से सुना होगा अगर आप इन में से कोई भी कारिय करते हैं तो वह कारिय न करें भाई को भाई का सम्मान दें भाई को अपना दायना हाथ समझें और भाई से बढ़कर और कोई सगा में त्रहो नहीं सकता है जै श्रीया